हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। अगर आप भी अपने voter id card में अपनी फ़ोटो को अपडेट करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए अब आपको कहीं पे भी विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। Voterhelplineapp के जरिए आप अपने voter card Me Photo को अपडेट या फिर चेंज कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने voter id card Me Photo को अपडेट या फिर चेंज करने का कंप्लीट लेटेस्ट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। Voter card में अपडेट हो जाने के बाद में आपका नया voter id card आपके एड्रेस पे पोस्ट ऑफिस के द्वारा ही डिलीवर कर दिया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बताऊंगा कि आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस किस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पे दबाकर सेट कर लीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। तो चलिए शुरू करते हैं।
अपने voter card Me Photo को बदलने के लिए या फिर चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले अपने गूगल प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे वोटर हेल्पलाइन। उसके बाद में आपके सामने वोटर हेल्पलाइन की एप्लीकेशन आ जाएगी, जिसे आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में इस एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे नीचे एक बॉक्स दिया गया है, I agree के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे आपको अपनी एक लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। आप हिंदी, इंग्लिश या फिर अन्य कोई भी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने voterhelplineapp का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपने voter id card Me Photo को अपडेट या फिर चेंज किस तरीके से करना है उसके लिए यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे वोटर रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने voter card से जुड़ी सर्विसेज ओपन होके आ जाती है। अब voter card में किसी भी तरीके का करेक्शन करने के लिए फॉर्म एट फिल करना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको correction of entries form eight option दिखाई देगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर आपने पहले से अकाउंट बना रखा है तो अपना मोबाइल नंबर देंगे और यहाँ पे लॉगिन कर जाएंगे। अगर आपने अकाउंट यहाँ पे नहीं बनाया है तो न्यू यूज़र के ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी डिटेल आपसे मांगी जाती है वो फिल करके आपको यहाँ पे अपना अकाउंट बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डिटेल एंटर करनी है और लॉगिन कर जाना है। उसके बाद यहाँ पे आप voterhelplineapp के अंदर लॉगिन कर जाएंगे। एक बार फिर से वोटर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फॉर्म एट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन होके आ जाता है, जिसमें आपको let's start का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास voter ID card number available है या फिर नहीं। अगर है तो यहाँ पे येस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको अपने उस voter id card number को एंटर करना है जिस voter card में आप अपनी फ़ोटो को चेंज करना चाहते हैं या फिर अपडेट करना चाहते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपको फेच डिटेल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको इस तरीके का मैसेज शो करेगा, we have found this record for your enter voter ID, please click on proceed button. यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। आपके voter id card के ऊपर जो भी डिटेल होगी वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो जो भी डिटेल हो एक बार अच्छे से यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको voter id card में आपका जो भी नेम होगा वो आपका नेम देखने को मिलेगा, साथ ही साथ आपका सरनेम भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा।
आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपसे आपके आधार कार्ड की डिटेल मांगी जा रही है, जिसमें आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। इससे आपका बेनिफिट ये होगा कि voter id card में आपकी फ़ोटो भी अपडेट हो जाएगी, साथ ही साथ आपका voter id card आपके आधार कार्ड के साथ भी लिंक हो जाएगा। लेकिन अगर आप अपने voter id card को आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो बॉक्स दिया गया है इस पर आपको टिक लगा देना है और इस वाले स्टेप को आपको स्किप कर देना है। नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर एंटर करना है, या फिर अगर आपका खुद का कोई मोबाइल नंबर नहीं है तो आप अपने रिलेटिव का भी मोबाइल नंबर दे सकते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद में यहाँ पे आपको नीचे आना है, जिसमें आपको अपनी एक ईमेल आईडी एंटर कर देनी है। ईमेल आईडी देने के बाद में यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब आपको voter id card में अपनी फ़ोटो को अपडेट करना है या फिर चेंज करना है, तो उसके लिए यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन दिया गया है correction of entries in existing electoral roll, इस वाले ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट करते ही आपको फिर से काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपने voter id card में क्या-क्या चेंजेस करना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक बार में आप तीन या चार करेक्शन एक बार में कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो लास्ट में आपको फ़ोटो का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस फ़ोटो के ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है और एक बार फिर से नेक्स्ट करना है। यहाँ पे आपके सामने फ़ोटो को अपलोड करने का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें आपको अपनी मनपसंद उस फ़ोटो को अपलोड करना है जिसे आप अपने voter id card में प्रिंट करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं या फिर अपडेट करना चाहते हैं। ध्यान रखिएगा, जो भी प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे आप अपलोड करेंगे उसका फाइल साइज़ 200 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और वो जे पी ई जी या फिर जे पी जी फॉर्मेट में ही होनी चाहिए। तो फ़ोटो को यहाँ पे आपको अपलोड कर लेना है। अपलोड करने के लिए अपलोड पिक्चर के ऑप्शन पे क्लिक करके जहाँ पे भी आपने फ़ोटो रखी हो उसे आप अपलोड कर देंगे। फ़ोटो अपलोड करने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आपका नेम देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको अपनी उस प्लेस को एंटर करना है, जिस भी प्लेस से, जिस भी शहर से आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर रहे हैं। अपने शहर का नाम यहाँ पे एंटर करेंगे और यहाँ पे डन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। आपकी एप्लीकेशन का सारा प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। सभी डिटेल अच्छे से चेक कर लीजिएगा। अगर सब कुछ सही है तो लास्ट में आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। जो भी प्रोफाइल फ़ोटो आपने यहाँ पे अपलोड की है वही प्रोफाइल फ़ोटो आपके voter card में अपलोड होके आएगी, प्रिंट होकर आएगी और आपका जो नया voter id card है वो आपके घर के एड्रेस पे बाय पोस्ट डिलीवर कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस किस तरीके से चेक करेंगे उसके लिए यहाँ पे आपको होम पेज पे आना है और लेफ्ट साइड में एक्सप्लोर का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से आ जाएगा, जिसमें आपको जो रेफरेंस आईडी मिली होगी वो रेफरेंस आईडी आप एंटर करेंगे, अपनी स्टेट को एंटर करेंगे, आपका जो भी विधानसभा क्षेत्र होगा उसे एंटर करेंगे और ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने आपके एप्लीकेशन का स्टेटस देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप voterhelplineapp के जरिए voter card में अपनी पुरानी फ़ोटो को अपडेट कर सकते हैं या फिर एक न्यू फ़ोटो को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो, ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।
वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो comment बॉक्स में जाके आप लिख सकते हैं। साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे भी डायरेक्ट मैसेज करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।